नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Examlearner में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग वर्ष 2021 के महत्वपूर्ण current affairs के प्रश्नों को देखेंगे, जिसमें 50 प्रश्न हम लोग हल करेंगे और ये आपके आगामी एग्जाम UPPSC और यूपी ट्रिपल एस सी इन सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। साथ में आपको अदर स्टेट यूपीएससी लेवल का एग्जाम होता है उसके लिए भी महत्वपूर्ण है। तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। और पीडीएफ इसका हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, या फिर आप टेलीग्राम पर जाके Examlearner लिख करके सर्च कर लीजिएगा और वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ भी download कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों Unacademy आपके लिए एक बहुत ही अच्छा जो है offer लेकर के आया है अनलॉक 20। यदि आप UPPSC या फिर यूपी ट्रिपल एस सी के किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करना चाहते हैं या Unacademy पे आप subscription लेना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छा मौका है। 30 जनवरी और 31 जनवरी तक ही केवल जो है ये offer आपका वैलिड रहेगा, जिसमें आपको जो है 20% का discount मिल जाएगा कोई भी subscription लेते हैं तो आप। नीचे इसका डिस्क्रिप्शन में डिटेल दे दिया गया है, वहाँ पे जाके आप चेक कर सकते हैं, या फिर आप Unacademy का लर्निंग ऐप download कर लीजिएगा। download करने के बाद आप लॉगिन करके जो है यदि आप UPPSC या फिर यूपी ट्रिपल एस सी किसी भी कोर्स का subscription लेते हैं तो आपको जो है ये 20% का अभी discount आपको मिल जाएगा। और यदि आप हमारा रेफरल कोड यूज करेंगे Examlearner तो आपको 10% का discount मिल जाएगा, या फिर आप UPEXAMS10 भी कोड यूज कर सकते हैं तो भी आपको जो है offer मिल जाएगा। नीचे आपको डिटेल्स दे दिया गया है, वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं। और दोस्तों Unacademy पे जो है विजेता UPPSC prelims GS paper first का जो है टेस्ट सीरीज कराया जा रहा है और इसमें आपको फुल मार्क्स जो है ये 200 का होगा और टाइम ड्यूरेशन जो है 2 आवर्स है। और इसमें फर्स्ट रैंक आने वाले जो है कैंडिडेट को जो है 100% स्कॉलरशिप दिया जाएगा, जो कि 1 ईयर का जो है आपका रहेगा प्लस subscription. सेकेंड और थर्ड रैंक वालों को 50% स्कॉलरशिप जो है दिया जाएगा और फोर्थ से लेके 25 रैंक तक जो है 25% का स्कॉलरशिप जो है दिया जाएगा, वो भी 1 ईयर के subscription पर। तो लैंग्वेज जो है टेस्ट का लैंग्वेज दोनों जो है मीडियम में होगा, इंग्लिश और हिंदी। तो इसे आप लोग जो है ज्वाइन कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दिया गया है, वहाँ से जाके जो है आप चेक कर सकते हैं। और यदि आप Unacademy पे किसी भी कोर्स का subscription लेना चाहते हैं तो हमारा रेफरल कोड यूज कीजिएगा Examlearner, जिससे आपको 10% का वहाँ पे discount भी मिल जाएगा। तो ये रेफरल कोड आप subscription लेते टाइम यूज जरूर कीजिएगा। दोस्तों आज का जो पहला प्रश्न है, 8 दिसंबर 2021 को देश के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी कि सीडीएस बिपिन रावत का एक हेलीकॉप्टर दुर्घटना में निधन हो गया। इनके संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? ध्यान दीजिएगा, पूछा है सही नहीं है तो आपको बताना है। तो पहला जो है इसमें, इनका जन्म उत्तराखंड के पौड़ी जिले में हुआ था, ये आपका सही है। दूसरा है उनकी मृत्यु तमिलनाडु के कुन्नूर जिले में हुई, ये भी सही है।
सी ऑप्शन है वर्ष 2016 में हुए सर्जिकल स्ट्राइक की योजना में इनकी प्रमुख भूमिका थी, ये भी सही है। तो आपका ऑप्शन यहाँ डी सही हो जाएगा, सभी कथन सत्य हैं। दूसरा प्रश्न है, हाल ही में ट्विटर ने किसे अपना नया सीईओ नियुक्त किया है? तो पराग अग्रवाल को ट्विटर का नया सीईओ नियुक्त किया गया है। डी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। तीसरा प्रश्न है, जलवायु परिवर्तन के चुनौतियों पर विचार विमर्श करने के लिए कॉप 26 वैश्विक जलवायु सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये ग्लासगो, स्कॉटलैंड के ग्लासगो में इसका आयोजन किया गया है। सी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। चौथा प्रश्न है, विद्युत मंत्रालय द्वारा जारी राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक में प्रथम स्थान किसे प्राप्त हुआ है? तो पहला स्थान कर्नाटक राज्य को प्राप्त हुआ है। ए ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। और ये यानी कि ऊर्जा दक्षता सूचकांक पूछा जाए कि किस मंत्रालय द्वारा जारी किया जाता है, तो विद्युत मंत्रालय के द्वारा ये जारी किया जाता है। पांचवा प्रश्न है, राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2021 के तहत निम्नलिखित में से किसे मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार नहीं दिया गया? तो आपको बता दें कि अब जो है राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदल करके जो है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया है। तो यहाँ पे पूछा गया है कि किसे नहीं दिया गया है, तो भवानी देवी जो कि तलवारबाजी से संबंधित हैं, इनको जो है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार नहीं दिया गया है। बाकी नीरज चोपड़ा को दिया गया है, पी आर श्रीजेश को दिया गया है और प्रमोद भगत, इन सभी को दिया गया है। छठवां प्रश्न है, अक्टूबर 2021 में किस देश की अध्यक्षता में अठारहवें आसियान भारत शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया? तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा, ब्रुनेई की अध्यक्षता में अठारहवें आसियान भारत शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया है। सातवां प्रश्न है, थॉमस कप 2021 का खिताब किस देश ने जीता है? तो ये खिताब इंडोनेशिया के द्वारा जीता गया है। बी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। आठवां प्रश्न है, 16 अक्टूबर 2021 को अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने किस ग्रह के ट्रोजन क्षुद्र ग्रहों के अध्ययन हेतु लूसी मिशन को लॉन्च किया है? तो बृहस्पति ग्रह के। डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। नौवां प्रश्न देखते हैं, अगस्त 2021 में हुए निधन के संबंध में कौन सुमेलित नहीं है? तो पहला जो दिया गया कल्याण सिंह, ये उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं, बिल्कुल सही है। वासुदेव परांजपे ये पूर्व भारतीय क्रिकेटर और कोच रहे हैं, ये भी सही है। सी ऑप्शन है ओ चंद्रशेखरन भारत के हॉकी खिलाड़ी, तो ये आपका गलत है। ओ चंद्रशेखरन ये जो है फुटबॉलर रहे हैं, ना कि हॉकी खिलाड़ी, तो सी ऑप्शन सुमेलित नहीं है। ओ एम नाम्बियार ये भारतीय एथलेटिक्स कोच रहे हैं, ये भी सही है। दसवां प्रश्न है, 25 अगस्त 2021 को किस मंत्रालय के द्वारा समृद्ध कार्यक्रम की शुरुआत की गई है?
तो इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा समृद्ध कार्यक्रम की शुरुआत की गई है कब? तो 25 अगस्त 2021 को। ग्यारहवां प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने ज्ञान कार्यकर्ताओं का समर्थन करके राज्य में नौकरी की संभावनाओं को बढ़ावा देने हेतु नॉलेज इकोनॉमी मिशन की शुरुआत की है? तो ये केरल राज्य के द्वारा, केरल राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। बारहवां प्रश्न है, हाल ही में दिहिंग पटकाई वन्यजीव अभ्यारण्य को किस राज्य का सातवां राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया है? तो यह असम राज्य का सातवां राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया है दिहिंग पटकाई वन्यजीव अभ्यारण्य को। अगला प्रश्न है, किस मंत्रालय द्वारा पोषण सुरक्षा के उद्देश्य से आहार क्रांति मिशन की शुरुआत की गई? तो यह स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा आहार क्रांति मिशन की शुरुआत की गई है। चौदहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस शहर में दुनिया के सबसे ऊंचे तथा बड़े ऑब्जर्वेशन व्हील का निर्माण किया जा रहा है? तो यह किया जा रहा है दुबई में। डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत का पहला वर्टिकल टावर फॉरेस्ट माना फॉरेस्टा कहाँ बनाया जा रहा है? तो ये बनाया जा रहा है बेंगलुरु कर्नाटका में। डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। सोलहवां क्वेश्चन है, बालिकाओं को सशक्त बनाने के उद्देश्य से किस राज्य ने राष्ट्रीय बालिका दिवस के अवसर पर पंख अभियान की शुरुआत की है? तो राष्ट्रीय बालिका दिवस आपको पता होगा कि 24 जनवरी को प्रत्येक वर्ष ये मनाया जाता है और इस दिन पंख अभियान की शुरुआत मध्य प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। सत्रहवां प्रश्न है, 22 मार्च 2021 को मनाए गए विश्व जल दिवस का थीम क्या था? इसका थीम है वैल्यूइंग वाटर। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और विश्व जल दिवस 22 मार्च को मनाया जाता है और 22 अप्रैल को मनाया जाता है पृथ्वी दिवस। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में प्रकाशित की गई पुस्तक नो द एंटी नेशनल्स के लेखक कौन है? इसके लेखक हैं R S N Singh. D option यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न अब देखते हैं कि पर्यटन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से देश का पहला स्की पार्क किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थापित किया जाएगा? तो ये हिमाचल प्रदेश में स्थापित किया जाएगा। ये ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। बीसवां प्रश्न है, तेईस मार्च 2021 को भारत ने किस देश के साथ जल संसाधन के क्षेत्र में समझौता किया है? तो जापान के साथ समझौता किया गया है भारत द्वारा। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा किसे बैटन ऑफ ऑनर से सम्मानित किया गया है?
तो किरण बेदी को सम्मानित किया गया, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और किरण बेदी ये भारत की प्रथम महिला आईपीएस रही हैं। बाईसवां प्रश्न है, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी द्वारा किस महासागर में पहली बार जीनोम मैपिंग परियोजना शुरू की जाएगी? तो ये हिंद महासागर में शुरू किया जाएगा, ये ऑप्शन सही होगा। तेईसवां प्रश्न है, हाल ही में केंद्र सरकार ने खाद्य सुरक्षा के लाभार्थियों की सुविधा में विस्तार के लिए किस ऐप को लॉन्च किया गया है? तो मेरा राशन नामक ऐप लॉन्च किया गया है, बी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। चौबीसवां प्रश्न है, नीति आयोग द्वारा जारी इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2.0 2020 में किस राज्य को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो यहाँ पे आपका ये ऑप्शन सही होगा, कर्नाटक को पहला स्थान प्राप्त हुआ है। और नीति आयोग जो है आपको पता होगा इसका गठन 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग का गठन किया गया और इसका गठन योजना आयोग के स्थान पर किया गया है। और योजना आयोग का गठन जो हुआ था वह पंद्रह मार्च पंद्रह मार्च 1950 को योजना आयोग का गठन किया गया था। तो ये भी आप याद रखिएगा, पूछा जाता है कि योजना आयोग का गठन कब किया गया था, तो 15 मार्च 1950 को। और नीति आयोग का गठन कब किया गया, तो 1 जनवरी 2015 को। पच्चीसवां प्रश्न, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन यानी कि आईएसए का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही होगा, अजय माथुर को। और आईएसए यानी कि अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का मुख्यालय देखा जाए हेडक्वार्टर तो हरियाणा के गुरुग्राम में है। और इसमें वर्तमान में कुल 121 देश जो है, एक, 121 देशों का जो है इसमें सहमति है। अगला प्रश्न है, हाल ही में चर्चा में रहे भाविना पटेल का संबंध किस खेल से है? तो पैरा टेबल टेनिस से, ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, 26 से 29 अगस्त के बीच मालाबार 2021 संयुक्त नौसैनिक अभ्यास का आयोजन किन देशों के मध्य किया गया है? तो यह भारत, ऑस्ट्रेलिया, जापान और अमेरिका के मध्य मालाबार 2021 संयुक्त नौसैनिक अभ्यास है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अट्ठाईसवां प्रश्न, किसानों की आय सॉरी किसानों की आय को दोगुना करने के उद्देश्य से किस राज्य सरकार द्वारा किसान कल्याण मिशन की शुरुआत की गई है? तो ये उत्तर प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया है, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। और उनतीसवां प्रश्न है, परशुराम कुंड मेला का आयोजन किस राज्य में किया गया? तो यह किया गया है अरुणाचल प्रदेश में, बी विकल्प सही है। तीसवां प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य में फ्रूट केक आंदोलन चर्चा में रहा है? तो फ्रूट केक आंदोलन आपको बता दें कि ये जो है महाराष्ट्र में चर्चा में रहा है और ये बेकरी में तैयार केक की जगह फल से बने केक को जो है इस्तेमाल किए जाने से संबंधित है ये। तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे महाराष्ट्र।
इकतीसवां प्रश्न है, अब्दुल रजाक गुरनाह को वर्ष 2021 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया, उनका संबंध किस देश से है? उनका संबंध है तंजानिया से। सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। और ये आपको याद रखना है, इनका नाम साहित्य का नोबेल पुरस्कार 2021 का किसे दिया गया है? तो अब्दुल रजाक गुरनाह को दिया गया है। और 2020 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार जो दिया गया था वह दिया गया था लुइस ग्लुक को। बत्तीसवां प्रश्न है, किस देश ने पहली बार पानी के अंदर स्पेस टेलीस्कोप को स्थापित किया है जो न्यूट्रिनो की खोज करेगा? तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही होगा, रूस के द्वारा ये स्थापित किया गया है। तैंतीसवां क्वेश्चन है, तीस मार्च 2021 को किस देश में नौवां हार्ट ऑफ एशिया कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया जिसमें भारत के विदेश मंत्री ने भी भाग लिया है? तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही होगा, ताजिकिस्तान में। और भारत के विदेश मंत्री कौन है वर्तमान में? तो एस जयशंकर, ये वर्तमान में भारत के विदेश मंत्री हैं। चौंतीसवां प्रश्न है, ग्रामीण महिलाओं को सहायता प्रदान करने हेतु किस राज्य सरकार द्वारा मिशन वात्सल्य की शुरुआत की गई है? तो ये किया गया है महाराष्ट्र राज्य सरकार के द्वारा। बी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, टोक्यो पैरा ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला अवनी लाखेरा का संबंध किस खेल से है? तो ये निशानेबाजी से संबंधित हैं। सी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हाल ही में किसे आईसीआईसीआई बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में चुना गया है? तो संदीप बख्शी को चुना गया है, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। 2021 में विश्व आर्थिक मंच यानी कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के वार्षिक सतत विकास प्रभाव शिखर सम्मेलन 2021 का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? तो ये स्विट्जरलैंड के जिनेवा में इसका आयोजन किया जाएगा। सी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। अड़तीसवां प्रश्न है, के के बिरला फाउंडेशन द्वारा किस मराठी उपन्यासकार को सरस्वती सम्मान 2020 प्रदान करने की घोषणा की गई है? तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही होगा, सरल शरद कुमार लिम्बाले को। और आपको बता दें कि महत्वपूर्ण पुरस्कार जो वर्ष 2021 के हैं उनका अलग से एक वीडियो बनाया गया है, तो जो लोग नहीं देखे हैं वो चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप उस, उसे जो है देख सकते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, हाल ही में सऊदी अरब को पीछे छोड़ते हुए कौन सा देश भारत का दूसरा सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता बन गया है? तो वह है यूएसए यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका। चालीसवां प्रश्न है, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश की सरकार ने देशभक्ति बजट पेश किया है? तो दिल्ली के द्वारा देशभक्ति बजट पेश किया गया है। इकतालीसवां प्रश्न है, Dada Saheb Phalke international film festival award 2021 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किसे प्रदान किया गया?
तो यह पुरस्कार दिया गया है तान्हाजी द अनसंग वॉरियर को। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, जनवरी 2021 में पूर्व केंद्रीय मंत्री बूटा सिंह का निधन हो गया, उनके संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डी ऑप्शन सही होगा, सभी कथन सही हैं। वे लोकसभा के आठ बार सांसद भी बने, बिहार के पूर्व राज्यपाल भी रह चुके हैं और राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष भी रह चुके हैं बूटा सिंह। तो डी ऑप्शन सही होगा, उपयुक्त सभी सत्य हैं। अगला प्रश्न, हाल ही में एशियाई क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो जय शाह को चुना गया है, डी ऑप्शन सही है। चौवालीसवां प्रश्न है, इसरो ने किस अंतरिक्ष एजेंसी के सहयोग से पृथ्वी प्रणाली वेधशाला विकसित करने का निर्णय लिया है? तो नासा के सहयोग से, नासा अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और इसरो के वर्तमान में जो चेयरमैन बनाए गए हैं वह है एस सोमनाथ। तो इनका नाम आप लोग याद रखिएगा, एस सोमनाथ ये इसरो के वर्तमान में चेयरमैन हैं। और इसरो की स्थापना हुई थी पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को इसरो की जो है स्थापना की गई थी और इसका हेडक्वार्टर है कर्नाटक के बेंगलुरु में। अगला प्रश्न है, यूनिसेफ द्वारा जारी चिल्ड्रन क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स 2021 के संबंध में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? पहला दिया गया, सर्वाधिक प्रभावित देशों में प्रथम स्थान मध्य अफ्रीकी गणराज्य का रहा है, बिल्कुल सही है। दूसरा है, सबसे सुरक्षित देश आइसलैंड रहा है, तो ये भी सही है। भारत को स्थान इसमें छब्बीसवां स्थान प्राप्त हुआ है, ये भी आपका सही है। तो यहाँ पे जो सही हो जाएगा डी ऑप्शन, उपयुक्त सभी सत्य हैं। छियालीसवां प्रश्न है, किस देश के भूवैज्ञानिकों ने पृथ्वी पर एक दशमलव छः बिलियन वर्ष पुराने पानी की खोज की गई है? तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही होगा, कनाडा के भूवैज्ञानिकों ने पृथ्वी पर एक दशमलव छः बिलियन वर्ष पुराने पानी की खोज की है। सैंतालीसवां प्रश्न है, किस राज्य सरकार द्वारा आकांक्षा पोर्टल लॉन्च किया गया? तो कर्नाटक राज्य सरकार के द्वारा आकांक्षा पोर्टल लॉन्च किया गया है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस संस्था ने एम एस एम ई के लिए एस एच डब्ल्यू ए एस और आरोग्य ऋण योजना की शुरुआत की है? तो यहाँ पे जो सही हो जाएगा आपका बी ऑप्शन सही होगा, सिडबी के द्वारा और एम एस एम ई के लिए श्वास और आरोग्य ऋण योजना की शुरुआत की गई है। सिडबी का फुल फॉर्म पूछा जाता है, small industries development bank of India, SIDBI का फुल फॉर्म होता है। अगला प्रश्न, कोविड नाइन्टीन के कारण भारतीय अर्थव्यवस्था में किस प्रकार की रिकवरी के अनुसार आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 में लगाया गया है?
तो ये वी आकार की रिकवरी लगाया गया, बी सॉरी डी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा यहाँ पे, वी आकार की। और अंतिम प्रश्न है, आर्थिक समीक्षा 2020-21 में उल्लेखित माइंड विदाउट फियर का संबंध निम्न में से किससे है? तो इसका संबंध है रविंद्रनाथ टैगोर से। डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। और रविंद्रनाथ टैगोर से एक प्रश्न बनता है कि जो है वर्ष 1913 में इनको दिया गया था साहित्य का नोबेल पुरस्कार, और यह दिया गया था इनके पुस्तक गीतांजलि के लिए। तो ये आप जो है याद रखिएगा। तो दोस्तों ये था आपका वर्ष 2021 के महत्वपूर्ण current AFFAIRS, जो कि आपकी आगामी परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो वीडियो यदि अच्छा लगा हो लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।